हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, Class 6 का एक और मज़ेदार लेसन में आपका स्वागत है और इस लेसन का नाम है कबड्डी और ये लेसन इलेवेंथ है। इसके पहले वाली लेसन्स को हम लोगों ने पढ़ लिया है। अगर आप लोगों ने उन वीडियोस को नहीं देखा तो आप प्लीज़ इस video को, इस video के डिस्क्रिप्शन को ज़रूर आप लोग चेक कीजिएगा, वहाँ पे आपको सारी वीडियोस के लिंक मिल जाएंगी। तो फिलहाल ये कबड्डी का लेसन जो है बहुत ही मज़ेदार लेसन है। इसमें हमें कई सारे एक्स्ट्रा वर्ड मीनिंग सीखने को मिलेगा, कई सारे ऐसे पैटर्न आपको देखने को मिलेगा जो कि बाकी लेसन से इसमें जो है थोड़ा सा अलग बनाया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी करते हुए video को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिएगा, a kabaddi match is held in Jagatpur, Jagatpur village every Saturday. यहाँ पे देखिएगा हेल्ड का मतलब क्या होता है। सबसे पहला यहाँ पे हेल्ड लिखा गया है। तो a kabaddi match is held, held का मतलब होता है खेला जाता है या आयोजित किया जाता है, ठीक है, आयोजित किया जाता है बोल सकते हैं। तो ये कबड्डी मैच जो है जगतपुर गांव में एवरी सैटरडे को, ठीक है, एवरी सैटरडे को खिलाया जाता है। मतलब एवरी सैटरडे के दिन जो है उस गांव में कबड्डी कराया जाता है। A crowd has gathered, crowd का मतलब होता है भीड़ भाड़, ठीक है, या बहुत सारे लोग, हैज़ गैदर्ड इकट्ठा हो जाते हैं, आउटसाइड मतलब बाहर, मनी, यहाँ पे देखिएगा मनी काकास हाउस, मनी काका का जो घर है तो उनके घर के बाहर बहुत सारे लोग वहाँ पे इकट्ठा हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि वहाँ पे कबड्डी होता है। Is the gram pradhan of the village. अब जो मनी काका हैं वो गांव के क्या हैं? ग्राम प्रधान। ग्राम प्रधान बोला जाए तो जिन्हें हम लोग मुखिया बोलते हैं उन्हें हम लोग कई भाषाओं में ग्राम प्रधान भी बोलते हैं। ओके, उन्हें दूसरे भाषा में ग्राम प्रधान कहा जाता है। अब देखिएगा, Meena who lives in the city, Meena नाम की जो लड़की है, who lives in the city, जो शहर में रहती है, हैज कम टू जगतपुर, वह जगतपुर में आई है, टू मीट, मिलने के लिए, हर कजिन रवि, और वो जो है अपने कजिन रवि से मिलने के लिए आई है। ओके, आगे देखिएगा, रवि टेक्स हर, रवि उसे ले जाता है, किसे ले जाता है? मीना को ले जाता है, टू द प्लेस, उस जगह पे, where the match is going, going to be played. Going to be played का मतलब होता है खेलने वाले थे, ठीक है, या मैच जहाँ पे होने वाला था। तो रवि उसे उस जगह पे ले जाता है जहाँ पे मैच होने वाला था। मीना, अब मीना बोलती है what is going on here, यहाँ पे क्या हो रहा है, what is going on here या what's going on here. Okay, तो यहाँ पे क्या हो रहा है वो मीना बोलती है, पूछती है। तो रवि बोलता है यहाँ पे देखिएगा, रवि जो है बोलता है kabaddi match is is going to be played here. एक कबड्डी मैच यहाँ पे खेला जाएगा। Between the between the team of our village, between का मतलब होता है बीच में, ठीक है, हमारे गांव के बीच में, and the the team of neighbouring the village Jasra, ठीक है। तो जो कबड्डी है, निगबोर का, निगबोरिंग का मतलब होता है पास में या पड़ोस में, ओके। तो हमारे गांव से और एक पड़ोस के गांव jasra से यहाँ पे कबड्डी आज होने वाला है, ठीक है। तो हमारे गांव और jasra के बीच में कबड्डी होने वाला है, और जो jasra गांव है वो उसका पड़ोसी गांव है। तो मीना बोलती है wow it would be interesting, तब तो इसमें बहुत मज़ा आएगा या तब तो ये बहुत मज़ेदार होगा। इंटरेस्टिंग का मतलब होता है मज़ेदार या रुचिकर, ठीक है। तो रवि बोलता है ओ यस, ठीक है, तुम सही बोल रही हो, हाँ सही है, मतलब मज़ा आएगा। मीना बोलती है have you ever played kabaddi. यहाँ पे देखिएगा इवर का मतलब होता है कभी, तो have you ever played kabaddi, क्या तुमने कभी कबड्डी खेला है। तो रवि बोलता है yes this is my favourite game. वो बोलता है कि हाँ ये मेरा फेवरेट गेम है, ये मेरा सबसे पसंदीदा खेल है। तो मीना बोलती है tell me more, tell me more about this game. Tell me more about this game का मतलब क्या होगा, मतलब मुझे इस, इस खेल के बारे में और भी बातें बताओ, जैसे कि how many players play kabaddi, कितने प्लेयर जो होते हैं वो कबड्डी खेलते हैं। तो रवि बोलता है kabaddi is, kabaddi is a game of two team, kabaddi जो खेल है वो दो टीमों का खेल है, हैविंग सेवन प्लेयर्स ईच। और हैविंग सेवन प्लेयर्स ईच का मतलब क्या होगा कि इन दोनों टीमों के पास सेवन सेवन प्लेयर्स होते हैं, ठीक है। अगर आपने भी कबड्डी देखा होगा तो आपने, आपको पता होगा कि उसमें सात सात खिलाड़ियाँ होते हैं। तो आगे देखिएगा, मीना बोलती है ओके। रवि बोलता है one team becomes the raider, एक, एक जो टीम होता है, ठीक है, जो पहली टीम होती है वो रेडर्स बनती है, and the other teams, uh, sorry, and the other team the defender, और जो दूसरी टीम होती है वो डिफेंडर बनती है। मतलब, अ, पहली जो टीम होती है, और उसके समझाने का मतलब ये है कि जब दोनों टीम में सात सात प्लेयर खेलते हैं तो उसमें से पहली जो टीम होती है उसमें एक रेडर होता है और दूसरी जो टीम होती है वो डिफेंडर होती है। एक टीम का खिलाड़ी दूसरे में जाएगा, वो रेड करने जाएगा, और दूसरी जो टीम होगी वो उसे डिफेंस करेगी, ओके। तो आगे देखिएगा, आ, यहाँ पे है they complete with each other the maintain the team spirit. Spirit का मतलब यहाँ पे क्या होता है, तो टीम स्पिरिट का मतलब होता है सहयोग की भावना, ओके। तो फिर एक बार आप लोग देखिएगा, they complete with each other, वे लोग जो है they complete with each other, वे लोग एक दूसरे से कंप्लीट रहते हैं, and maintain the team spirit, और एक दूसरे के सहयोग की भावना से रहते हैं, मतलब एक दूसरे के सहयोग करने के लिए वो लोग उसमें रहते हैं। मीना, आगे देखिएगा, सॉरी थोड़ा सा बीच में नॉइस हो गया था। Meena, look the teams have arrived, देखो जो टीम है वो अराइव्ड हो चुकी है, अराइव्ड का मतलब पहुंच चुकी है। रवि बोलता है इस टीम इज, यहाँ पे देखिएगा, each team is on its on half of the court. Half of the court का मतलब क्या होता है, जैसे कि ये, ये कोर्ट है, ये खेमा है, तो एक कोर्ट जो होगा, जैसे कि ये कबड्डी का हमने ये बना दिया, ठीक है, तो एक जो कोर्ट होगा वो एक टीम का होगा और एक जो कोर्ट होगा वो दूसरी टीम का होगा। तो वो यही बात बता रहा है कि इस team is on it's on half of the court, एक एक टीम का एक एक अपना हाफ कोर्ट होता है। The game is about to begin, अब खेल शुरू होने वाला था। Meena, which is the Jasra's team, sorry Jagatpur teams. वो मीना पूछती है कि अच्छा ये बताओ कि जगतपुर की टीम कौन सी है। तो आगे देखिएगा, Ravi, our team is on the right of the half court, ठीक है, हाफ ऑफ द कोर्ट। जो रवि हो बोलता है कि जो हमारी टीम है वो राइट साइड में है, आधे कोर्ट में। Our team is on the right half of the court, ये हमारा हो गया। इस साइड में जो है जसरा की, सॉरी जगतपुर की टीम है। ओके, आगे देखिएगा, मीना पूछती है कि what is he chatting, sorry chanting है। चैंटिंग का मतलब होता है बरबराना। जैसा कि मैंने आप लोग को पहले भी video में बोला है, किसी एक ही शब्द को अगर बार बार बोला जाता है, किसी एक ही शब्द को नहीं, बट हाँ अगर किसी शब्द को धीरे धीरे बोला जाता है, बड़बड़ाया जाता है, तो उसे चैंटिंग बोला जाता है। तो रवि बोलता है he is he is the raider, वह जो है रेडर है। Holding his breath, holding his breath का मतलब अपने सांसों को रोके हुए, ही इज चैंटिंग, वह बड़बड़ा रहा है या बोल रहा है कबड्डी कबड्डी कबड्डी, ठीक है। तो बोल रहा है कि वो एक रेडर है और वो अपनी सांसों को रोक करके कबड्डी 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 बोल रहा है। ओके, तो वो ये बात उस मीना को समझाता है। ओके, तो मीना बोलती है व्हाट इज ही डूइंग, वो क्या कर रहा है। तो रवि बोलता है he is trying to touch the players, he is trying to touch the players, वह खिलाड़ियों को छूने की कोशिश कर रहा है। द अपोजिट टीम, ठीक है, वह दूसरे टीम के खिलाड़ियों को छूने की कोशिश कर रहा है। If it touch the any players of the opposite team, यदि वह अपोजिट टीम मतलब जो दूसरी विपक्षी जो टीम है, अगर वह उनमें से किसी टीम को छू लेता है and return to his court, और अपने कोर्ट में वापस आ जाता है, without being catch by the defender, बिना किसी डिफेंडर के कैच हुए, he will get a point, तब उसे एक पॉइंट मिल जाएगा। अब चलिए मैं इसको आप लोग को विस्तार रूप से समझाने की कोशिश करता हूँ। वो मीना को ये समझाने की कोशिश कर रहा था कि अगर कोई कबड्डी का खिलाड़ी दूसरे खेमे में गया है और वो किसी को छू करके चला आता है बिना मतलब, अ, उसमें मतलब वो खुद पकड़ाए हुए, मतलब खुद डिफेंडर लोग उसको पकड़ ना पाए और वो किसी को टच करके वापस आ जाता है, तो उसे एक पॉइंट मिल जाएगा। वो यही बात मीना को समझा रहा था।
अब देखिएगा, मीना फिर से पूछती है what will happen if falls और टच द डिफेंडर. तो अगर डिफेंडर, यहाँ पे देखिएगा, व्हाट विल हैपन, तब क्या होगा, इफ़ ही फेल्स, यदि वो फेल हो जाए, टू टच द डिफेंडर, यदि वह डिफेंडर को छूने में फेल हो जाए तब क्या होगा, मतलब अगर वो जाए वो किसी को छू ही नहीं पाए तब क्या होगा। तो रवि बोलता है he will he will get no point, तब उसे कोई भी पॉइंट नहीं मिलेगा। ये कबड्डी का बेसिक सा रूल है, अगर आप किसी को टच करके नहीं आएंगे तो आपको पॉइंट नहीं मिलेगा। If the defender team catch him, और यदि डिफेंडर टीम जो है उसको पकड़ लेती है, ही विल बी आउट, तब वो क्या हो जाएगा, आउट हो जाएगा, और इस प्रकार जो डिफेंडर टीम होगी उसे पॉइंट मिल जाएगा। ओके, अब देखिएगा आगे यहाँ पे है, मीना फिर से पूछती है, मीना यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है तो मैं थोड़ा सा कोशिश करता हूँ कपड़ों को दिखाई दे दे, ठीक है। अब देखिएगा मीना, मीना फिर से बोलती है, what will, sorry what will this game be over. अब ये जो, सॉरी uh, व्हाट नहीं है, व्हेन है, my mistake. When will this game be over, ये जो खेल है वो कब ख़त्म होगा। तो रवि बोलता है it will be played for fourteen minute with a break of five minute between two halves, ठीक है। अब ये देखिए जो खेल होता है वो चालीस मिनटों का होता है, ठीक है, जिसमें दो हाफ होते हैं पाँच पाँच मिनट के। तो फिर क्या होता है, the match went on smoothly, जो मैच था वो जो है बहुत ही मतलब स्मूथली चला गया, मतलब अच्छे से खेला गया। The Jasrapur team won the match, sorry Jasrapur बार बार मैं बोल दे रहा हूँ, माय मिस्टेक, जो जगतपुर की टीम है वो उस मैच को जीत जाती है। तो मीना बोलती है thank you for, thank you for bearing me here. Bearing me here का मतलब यहाँ पर मुझे लाने के लिए तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। It was a wonderful experience. Wonderful experience का मतलब क्या है कि ये एक बहुत ही आश्चर्यजनक एक अद्भुत एक्सपीरियंस था, अद्भुत जो है मतलब इसे देख करके मुझे बहुत अच्छा लगा और अद्भुत अनुभव था। I share, sorry I will surely share it with my friends, और मैं जो है निश्चित रूप से इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करूंगी। तो इस तरीके से हमने इस लेसन को पढ़ा और मैंने पूरी कोशिश की है फ्रेंड्स कि मैं आप लोग को अच्छे से अच्छे समझाने की कोशिश करूं, और मैंने आपको समझाया भी है। और मैं आशा करता हूं कि video आप लोग को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स इसके और अगले video में। Video आप लोगों को कैसा लगा ये आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you for watching this video. Video देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।